आज हम बात कर रहे हैं want of factor के बारे में चार qualitative property अपने पहले से पढ़ लिए है जब आपकी qualitative property अच्छे से समझ में आ जाए निया आया तो दुबारा से देखना जब qualitative एकदम से clear हो जाए तब want of factor को आप हाथ लगाना ठीक है क्योंकि want of factor समझने से पहले हमारी qualitative properties की जितने भी terms या concepts है वो अपने clear होने चाहिए ठीक है चार तरह की qualitative property थी first देखी थी मैंने यहां के ओर formula लिखे है relative lowering of vapor pressure यह अपने को पता है relative lowering of vapor pressure एक qualitative property which is depends on only number of solute particle not air nature उनकी nature के ओपर depend नहीं है clear तो relative lowering of vapor pressure है ना कि lowering of vapor pressure है vapor pressure तो गटेगा बढ़ेगा जो भी है लेकिन relative lowering of vapor pressure एक qualitative property है फिर अपने बात करी elevation of boiling point फिर depression of freezing point चीक है भी फिर बात में बात करी अपनने osmotic pressure की यह चार तरह की qualitative property हमने discuss कर ली है हर एक qualitative property को आप देखो तो यह number of solvent solute यह number of solute यह number of solute यह number of solute number of moles of solute इसका मतलब यहाँ पर किसी तरह कोई nature की बात ही नहीं हो रही कि कौन सा आपने electrolyte लिया है non electrolyte या whatever अपने को कुछ भी यहाँ पर बात करी नहीं ठीक है लेकिन हमले पहले ही यह discuss कर लिया है कि यह जितनी भी qualitative property है यह किस के लिए है जब all solute were non electrolyte सारे के सारे solute कैसे हो non electrolyte हो तब यह qualitative property के बारे में अपन बात कर सकते हैं अपने जो values है वो experiment और calculated दोनों के equal आ जाये clear और non electrolyte कौन कौन से है यह बताने की मेरे को जरूरत नहीं है क्योंकि आपको बता है कि यूरिया, glucose, sugar cane वगरा जितने भी हैं वो अपने non electrolyte में आ रहे हैं ठीक है electrolytes क्या है electrolytes वो जो dissociate हो सकते हैं या associate हो सकते हैं whatever अपन बात करते हैं ठीक है तो अपन electrolytes की बात करें जब बात अपन electrolytes की करते हैं तो हमारे को पता है कि NACL को भी अपनने क्या काला कि solute की तरह use में लिया और solvent के अंदर mix किया और mix करके इन चार kolligative properties की calculation करना मैंने जब start किया तो मेरे को पता है कि जैसे ही NACL को मैं water के अंदर डालूँगा वो NACL, NACL नहीं रहेगा और वो किसमें dissociate हो जाएगा? NACL और CL- जब कभी भी NACL को water के अंदर मैंने mix किया solution बनाया तो NACL और CL- में वो dissociate हो गया ठीक है? लेकिन मैंने जो NACL डाला वो मैंने तोल के डाला और watch glass से और मैंने कितना डाला अपने? 1 mole जब मैं 1 mole डाल रहा हूं तो मैं calculation भी 1 mole के according ही करूँगा तो यहाँ पर मैं लिख लूँगा number of moles of solute, 1 mole number of moles of solute, 1 mole यहाँ पर 1 mole, यहाँ पर 1 mole सब के लिए अपन क्या कर देंगे? 1 mole, 1 mole, 1 mole अपन यहाँ values put करके अपन calculation कर लेंगे लेकिन मैं जब इसका experiment करने की कोशिश करूँगा तब मैं देखूँगा कि 1 mole जो है वो तो calculated तो एकदम accurate आ रहा है लेकिन वो 1 mole solution में जाने के बाद वो 1 mole नहीं रहा, वो 2 mole में convert हो गया, 1 mole तो na plus का और 1 mole c l minus का यद रहे जाएगा अब आपके mind में अगर यह चीज़ आ रही हो कि na c l की size, क्योंकि na और c l दोनों मिल रहे हैं तो na c l की size na और c l से कम है तो सर इसकी value भी accurate आने चाहिए या बराबर आने चाहिए यह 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 आ जाए कि na c l हैं, अपने एक na c l लिया तो half में यह तो half में यह तोड़ गया, half में यह तोड़ गया प्रोपर्टी समझ में नहीं आई है clear, क्योंकि प्रोपर्टी only and only depends on number of moles, not on their nature, उसको कोई मतलब नहीं है कि वो na c l है, वो ket i n है n i n है, whatever, कुछ भी हो उसको उससे कोई लेना देना ही नहीं है, उसको केवल और केवल number of solute particles से ही मतलब है ठीक है, तो calculation तो हमने कर ली one mole के according, लेकिन experiment से answer कितने के according आ रहा है two mole के according, यानि कि जो osmotic pressure की बात है या depression of freezing point की बात है, elevation of boiling point की बात है, relating longering of vapor pressure की बात है, यह directly proportional to में है, इसका मतलब इनकी सारी values भी क्या रही है, बड़ी हुई आ रही है जितना मैं osmotic pressure calculate कर रहा हूँ, वो experiment से कम आ रहा है, यानि के values equal नहीं आ रही तो अपने क्या observed qualitative property is not equal to calculated qualitative property यह देजेगा अब हमेशा osmotic pressure की value बढ़ेगी क्या, जैसे अपने NACL डाला, मैंने osmotic pressure की calculation करनी है, वो calculation मैंने theoretical करी फिर कोई भई साब आये, उन्हों ने experiment से किया, और उन्हों ने का भई या तेरा answer तो गलत है, क्योंकि osmotic pressure की values कम आ रही है क्यों? क्योंकि वो जो भई साब हैं, वो तो 2 mole के according experiment कर रहे हैं, और मैं जो calculation कर रहा हूँ, वो calculation 1 mole के according हो रही है, clear? अब क्या हमेशा बढ़ेगी क्या? नहीं, ऐसा नहीं होगा क्योंकि यहां dissociation हो रहा है और बहुत सारे molecules ऐसे होंगे जो solution में जाने के बाद associate भी हो सकते हैं तो associate कौन हो सकते हैं? बहुत सारे examples से, उसमें से एक example मैं आपके लेता हूँ, acetic acid जैसे ही मैंने acetic acid को और water के अंदर mix किया यह acetic acid का एक molecule यह acetic acid का दूसरा molecule दोनों आपस में SOC8 हो गए with hydrogen bonding यह क्या बन गई है? hydrogen bonding मैंने तो दो समझ के उसको पानी के अंदर डाला लेकिन अंदर जाने के बाद वो कितने बन गए? दोनों मिलकर एक mole बन गया तो osmotic pressure की values के आ जाएगी? कम होकर आ जाएगी मैं calculate करूँगा ज़्यादा और experiment से कितना आ जाएगा? कम clear? इन सारे मुसीबतों को दूर करने के लिए dissociation की, association की यह जो variation आ रहा है इसको बोलते हैं अपन abnormal अब यह abnormal अगर qualitative property abnormal आ रही है तो जो हम solute का molar mass calculate करने की कोशिच कर रहे हैं वह solute का molar mass भी क्या आएगा? abnormal आएगा तो इसको बोल देंगे abnormal molar mass ठीक है? जो expected है, जो normal values है उससे क्या आ गई? या तो higher या lower तो उसको क्या के दिए abnormal molar mass clear? अब यह abnormal molar mass की जो problem आई, इस problem को दूर करने के लिए धरती के ऊपर want of factor नाम want of नाम के एक scientist का जनम हुआ और उसने एक factor दिया और उस factor के लिए कहा कि वह factor क्या है? तो वह factor i से denote किया हुआ है और उसकी values कैसे find out करेंगे total number of moles of solute क्यावल और क्यावल solute के बात होगी after dissociation और association चाहे dissociation हो रहा है चाहे association हो रहा है आप total number of moles पहले calculate कर लो then upon total number of moles of solute before after calculation बाद में और पहले ठीक है? कितना solute में फरक आया है आपका experiment करने के बाद या पहले तो after upon before यह अदर जाएगे बात है तो क्या कि अपन ने i is the total number of moles of solute after dissociation और association upon total number of molar mass total number of moles of solute before dissociation and association ठीक है अब after observed तो आपका observe कितना आया है upon before before मतलब आप calculate करके निकल रहा हो तो calculated कितनी value इन दोनों का आप ratio निकाल दो तो आपके i value आ जाएगी ठीक है यह i value जो i है इस i value को इन चारों colligative properties आप क्या कर दीजिए introduce कर दीजिए यानि कि इससे सबक से multiply कर दीजिए तो i यह i और यह i जो भी आपका difference होगा वो difference यहाँ पर क्या हो जाएगा बराबर हो जाएगा जो properties आपकी experimental आ रही है और theoretical जो display अलग अलग आ रही है वो अलग यहाँ पर इसको calculate करने इसको multiply करने से यह variation जोगा वो दूर हो जाएगा ऐसा उसने font of ने बताया था ठीक है भाई अब अपन बात कर रहे है आप लोगों के numericals तो numericals जो आएँगे वो dissociation constant के ओपर based आएँगे और dissociation को अपन alpha आप लोगों न 11th class में पढ़ा होगा alpha से denote करते हैं क्योंकि हमने यहाँ पर NACL का dissociation माना हुआ 100% माना अपन यह सोच के चल रहे हैं कि सारा का सारा NACL जो है वो dissociate हो गया लेकिन अपन जानते हैंगे यह possible नहीं है dissociation 100% नहीं हो सकता है 99 हुआ 98 हुआ 97 whatever कितना हुआ है तो वो अपने को calculation करनी है तो वो calculation आप alpha से 11th class में करके आए हैं नहीं आएगा तो अपन next video में आपको अपस से इसके बता दूँगा भी कैसे calculate करते हैं ठीक है जैसे dissociation के अगर अपन बात कर रहे है तो electrolyte जब कभी भी dissociation होंगे dissociate होंगे तो उनकी I की value हमेशा 1 से क्या आएगी greater than आएगी ठीक है क्यों आएगी क्योंकि जैसे अपनने NACL की बात करी तो NACL का 1 mol अपनने count करके डाला लेकिन अंदर जाके कितने हो गए वो 2 mol तो 2 upon 1 तो value I 2 MGCL2 को डाला तो इसको अपन 1 mol समझ के डाल रहे थे लेकिन अंदर जाके 1 और ये 2 mol 2 और प्लस 3 ये 3 value आगी AL2SO4 को डाल रहे है अपन AL2SO4 को डाला तो इसको अपनने 1 mol calculate करके डाला लेकिन अंदर जाके ये 2 और 3 ये 2 प्लस 3 5 ये तो 5 value आगी इसका मतलब जब कोई भी dissociation होगा तो I की value 1 से ज़्यादा आएगी और association होगा तो I की value कम आएगी ठीक है और कितने percentage में dissociation होगा तो कितनी values निकलेंगे ये अपन next बात करेंगे तिक है? Thank you